कोलकाता का मैदान एक नॉकआउट मैच, आखिरी ओवर में जीतने के लिए ढेर सारे रनों की जरूरत।
और बल्लेबाज का लगातार छक्के मारकर मैच जिता देना, यह हमने 2016 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के फाइनल में देखा था, जब कार्लोस ब्रेथवेट ने बेन स्टोक्स, सॉरी मतलब उन्हीं के एक ही ओवर में लगातार चार छक्के लगाकर वेस्ट इंडीज को वर्ल्ड कप जिता दिया था।
क्या बोल रहा है,
वाह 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 वाह।
कल साउथ अफ्रीका के David Miller ने प्रसिद्ध कृष्णा को लगातार तीन छक्के लगाकर यह तय कर दिया कि अहमदाबाद में दुनिया के सबसे बड़े नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम में फाइनल गुजरात की ही टीम खेलेगी।
गुजरात वालों, मैच में मजा करावी दी थी। नमस्ते, मैं बउआ।
नमस्कार, जय हिंद, मैं हूं raunak. रणतंत्र देख रहे हैं आप। कल जब हमने इंडियन टीम के सिलेक्शन पर वीडियो बनाकर अपने चैनल पर डाली थी, तब मुझे याद आया कि किस किस का सिलेक्शन हो गया ये तो बता दिया उस वीडियो में, लेकिन किसका सिलेक्शन नहीं हुआ ये बताना भूल गए।
साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेलने वाली टी ट्वेंटी सीरीज की टीम में जिन खिलाड़ियों के नाम काटते हुए खुद सिलेक्टर्स को दुख हुआ होगा, उसमें सबसे ऊपर नाम है संजू सैमसन का।
क्या बात कर रहे?
हाँ, ये सच है कि संजू सैमसन एक बार फिर इस सीजन अपनी फुल पोटेंशियल से नहीं खेले, लेकिन जब जब खेले हैं उनकी बल्लेबाजी इंस्टाग्राम पर रील स्क्रॉल करने से ज्यादा एक्टिव रही है।
कप्तानी में उनका जो रोल रहा है वो आप Rajasthan की सफलता से ही उसका अंदाजा लगा सकते हैं। लेकिन इसके बावजूद संजू साउथ अफ्रीका के खिलाफ होने वाली टी ट्वेंटी सीरीज में दिखाई नहीं देंगे और कल जब वो बल्लेबाजी करने उतरे तो उन्होंने दिखा दिया कि आने वाली सीरीज में हम क्या मिस करने वाले हैं। वो अलग बात है कि प्लेऑफ में भी संजू की किस्मत में कोई बदलाव नहीं हुआ। लीग मैचों में संजू चौदह में से बारह बार टॉस हारे थे और प्लेऑफ में आकर उनका यह आंकड़ा पंद्रह में तेरह बार हो गया। गुजरात ने पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और पावर प्ले के अंदर एक यश ने दूसरे यश को आउट कर दिया।
अरे कहना क्या चाहते हो?
I mean यश दयाल ने यशस्वी जायसवाल को आउट किया। फिर हमें देखने को मिला the Sanju Samson show. Sanju ने आते ही पहली गेंद पर छक्का लगाया और आने वाली 25 गेंदों में 41 रन और बनाए, यानी 26 में सैंतालीस की उनकी पारी में वो सब था जो एक ब्लॉकबस्टर इनिंग में होना चाहिए।
संजू अपनी हाफ सेंचुरी भले ना बना पाए हो, लेकिन इंपैक्ट के लिहाज से उनकी सैंतालीस रन की पारी ने Rajasthan के बड़े स्कोर की नींव रख दी। उनके जाने के बाद पडिक्कल ने भी छोटी लेकिन असरदार पारी खेली और इन सबके बीच गुजरात वाले ऑरेंज कैप बटलर को तो भूल ही गए थे। सोलहवें ओवर तक आते आते जॉस बटलर अड़तीस में उनतालीस बनाकर खेल रहे थे। Rajasthan वालों ने सोचा चलो खेलने देते हैं, कौन सा रन बना रहे हैं।
लेकिन फिर बटलर ने गुजरात वालों को च से भूतिया बना दिया।
ए च से भूतिया नहीं होता। हाँ तो <laughs> तो अच्छा अब <clears throat> sorry, आगे बढ़ते हैं।
सो, अगले 18 गेंदों में बटलर भाई ने 50 रन जोड़ दिए और ईडन गार्डन्स में पहला मैच देखने आई हुई जनता के कायदे से पैसे वसूल करवा दिए। उनकी इस पारी की वजह से Rajasthan ने पहले क्वालिफायर में 189 का टारगेट दिया। और मैं भी आपको एक टारगेट दे रहा हूं, आपको डिस्क्रिप्शन में जाना है, प्रोबो ऐप का लिंक दिया, उस पर क्लिक करके प्रोबो ऐप को डाउनलोड करना है,
क्योंकि इस ऐप में ओपिनियन के पैसे जीतने का मौका मिलता है। जी हां, और सिर्फ क्रिकेट ही नहीं, कई सारे टॉपिक्स पर सिर्फ येस या नो में ओपिनियन देकर आप मस्त पैसे जीत सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, आज का ही मैच ले लो, लखनऊ बेंगलुरु के खिलाफ आज शाम को होने वाला एलिमिनेटर मैच जीत पाएगी या नहीं जीत पाएगी? क्या लगता है आपको? अपनी ओपिनियन दो, पैसे जीतो। बाकी एक और क्वेश्चन है प्रोबो पर आपके लिए, आज ही के मैच से जुड़ा हुआ कि आज के मैच में ज्यादा छक्के कौन सी टीम लगाएगी?
वैसे जिस तरीके के काम क्विंटन डिकॉक के हैं ना भाई साहब, मैं तो लखनऊ पर टिक करूंगा।
आपका क्या ओपिनियन है प्रोबो पे बताओ, पैसे कमाओ, डिस्क्रिप्शन में जाओ, लिंक दिया उस पर क्लिक करके प्रोबो ऐप को डाउनलोड करो। वीडियो पे वापस आते हैं।
189 का टारगेट, प्रेशर मैच, ऊपर से पहला ही साल गुजरात के लिए चेज ओस होने के बावजूद मुश्किल थी। ऊपर से रिद्धिमान साहब बिना खाता खोले आउट हो गए। गुजरात वाले इतने प्रेशर में आ गए होंगे जितने प्रेशर में दसवीं के स्टूडेंट अपने रिजल्ट वाले दिन नहीं होते, लेकिन उनकी फाइट बैक देखने लायक थी। मैथ्यू वेड ने शुभमन गिल के साथ मिलकर दूसरे विकेट के लिए 72 की पार्टनरशिप कर डाली। पिछले साल तो कोलकाता की तरफ से खेलने वाले गिल ने ईडन गार्डन में परिचित होने का जमकर फायदा उठाया और अपने पुराने होम ग्राउंड में इक्कीस में पैंतीस की शानदार पारी खेली।
अगर गिल आउट नहीं हुए होते ना तो गुजरात के लिए कल का मैच जीतना एकदम हलवा पूरी हो जाता, लेकिन मैथ्यू वेड के साथ दो रन लेने में वो तालमेल नहीं बिठा पाए और अपना विकेट गंवा बैठे। ग्यारह गेंद बाद वेड भी पैंतीस बनाकर आउट हो गए
और मैच जिताने का जिम्मा Hardik Pandya और David Miller पर आ गया। लेकिन गुजरात की तारीफ करनी होगी, एक बार भी रन चेज में पीछे नहीं दिखाई दिए।
इक्वेशन छह ओवर में साठ की आ गई और Rajasthan की सबसे बड़ी उम्मीद उनके प्राइम स्पिनर और चहल टीवी के मालिक यजुवेंद्र चहल थे, लेकिन चहल अपने साथी स्पिनर रवि की तरह विकेटलेस रहे। नतीजा ये हुआ कि दो ओवर में मामला तेईस पर आ गया। उन्नीसवां ओवर फेंकने आए ओबैद मकॉय ने सिर्फ सात रन देकर मुकाबले को और इंटरेस्टिंग बना दिया।
आखिरी ओवर में गुजरात को जीतने के लिए सोलह रन चाहिए थे। आपको याद दिला दें कि इस टूर्नामेंट में सबसे कम छक्के गुजरात की टीम ने लगाए, लेकिन जब जरूरत पड़ी है लगाए जरूर है। आखिरी ओवर में अगर गुजरात को जीत चाहिए थी तो छह गेंदों में कम से कम दो छक्के लगाने थे,
लेकिन David Miller ने छह गेंदों का इंतजार नहीं किया। तीन गेंदों में लगातार तीन छक्के लगाकर अहमदाबाद में फाइनल की टिकट बुक करा ली है। अहमदाबाद की टिकट तो Rajasthan वालों की भी बुक हुई है, लेकिन उनको जाकर वहां पर सत्ताईस तारीख को Qualifier 2 खेलना पड़ेगा।
लेकिन गुजरात वालों कसम से दिल खुश कर दिया यार।
लेकिन आज अपने फैंस का दिल कौन खुश करेगा, लखनऊ या फिर बेंगलुरु, शाम को पता चल जाएगा। और इस मैच का तड़कता भड़कता रिव्यू लेकर, एक कड़क वीडियो लेकर आपका भाई कल सुबह इसी चैनल पर वापस आएगा।
अगर अब तक हमारे चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो जल्दी से सब्सक्राइब वाला बटन पे क्लिक कर देने का और बेल आइकन भी दबाने का, जिससे वीडियो जाएंगी तो आपको नोटिफिकेशन आएंगी। फिलहाल आप डिस्क्रिप्शन में भी जरूर जाना, आपके फायदे का सबसे बढ़िया लिंक वहां पर डाला हुआ है, प्रोबो ऐप का लिंक। हर मोबाइल फोन में ये ऐप होना चाहिए, क्यों? आपके ओपिनियन का इतना बढ़िया पैसा और कौन देगा? जल्दी से प्रोबो ऐप डाउनलोड करो, बाकी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो।
इंस्टाग्राम पे भी राम राम बोलना। See you tomorrow, thank you for watching, bye bye.